हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग दोस्तों। आज के इस वीडियो लेक्चर में दोस्तों मैं आप लोगों को बताऊंगा कि संविधान निर्माण के उपरांत 26 जनवरी 1950 ईस्वी संविधान के अनुसार कितने श्रेणियों के लोग जो है सो भारत के नागरिक बने थे दोस्तों। और इससे आपको ये भी पता होगा दोस्तों कि कोई व्यक्ति भारत का नागरिक जो है सो कैसे बन सकता है और कैसे बनता है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों मैं आप लोग से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप केवल मेरे बातों पर ध्यान दीजिएगा। मैं बहुत अच्छा से एक्सप्लेन किया हूँ दोस्तों, आप सही से अगर सुनोगे ना, अगर आप सही से पढ़ोगे ना तो आपको बहुत अच्छा से क्या आएगा दोस्तों, समझ में आएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों,
तो देखिए फ्रेंड, आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप केवल मेरे बातों पे ध्यान दीजिएगा। अगर आप मेरे बातों पे ध्यान देते हो ना तो आपको बहुत अच्छा से क्या आएगा, समझ में आएगा। तो देखिए, संविधान निर्माण के उपरांत 26 जनवरी 1950 संविधान के अनुसार चार श्रेणियों के लोग भारत के नागरिक बने। याद रखिएगा कि 26 जनवरी 1950 संविधान के अनुसार चार श्रेणियों के लोग भारत के नागरिक बने थे। तो देखिए उस श्रेणी में कौन-कौन आते हैं, आप केवल मेरे बातों पे ध्यान दीजिएगा। तो उस श्रेणी में आपको पहला देखिए कि एक व्यक्ति जो भारत का मूल निवासी है, एक व्यक्ति जो भारत का मूल निवासी है और तीन में से कोई एक शर्त पूरी करता है। देखिए वो भारत का मूल निवासी है और कोई तीन में से जो है सो एक शर्त को पूरी करता है, तो वो शर्त कौन सा है, तो आप सही से ध्यान दीजिएगा। और ये शर्त है आपको कि यदि उसका जन्म भारत में हुआ हो या उसका माता-पिता में से किसी एक का जन्म भारत में हुआ हो या संविधान लागू होने के पाँच वर्ष पूर्व भारत में रह, रह रहा हो। तो समझे फ्रेंड, मैं आपको क्या बोला कि एक व्यक्ति जो भारत का मूल निवासी हो वो भारत का मूल निवासी होना चाहिए और तीन में से कोई एक शर्त पूरी करता है। ये शर्त है कि यदि उसका जन्म भारत में हुआ हो या उसके कोई माता पिता, माता पिता है ना, माता पिता में से किसी एक का जन्म भारत में हुआ हो या संविधान लागू होने के पाँच वर्ष पूर्व, मतलब जब संविधान लागू हुआ था ना उसके पाँच वर्ष पूर्व में जो है सो भारत में रह रहा हो, तब वो जो है सो वो भारत के क्या बने थे, नागरिक बने थे दोस्तों। अब देखिए आप दूसरा देखिए, दूसरा क्या है, तो दूसरा देखिए कि एक व्यक्ति जो पाकिस्तान से भारत आया हो, कोई व्यक्ति मान के चलिए पाकिस्तान से भारत आया हो और यदि उसके माता-पिता या दादा-दादी अविभाजित भारत में पैदा हुए हो और निम्न में और निम्न दो में से कोई एक शर्त पूरी करता हो, वह भारत का नागरिक बन सकता है। तो देखिए जैसे मैं यदि वह 19 जुलाई 1948 से, से पूर्व स्थानांतरित हुआ हो, अपने प्रवासन की तिथि से उसने सामान्यतः भारत में निवास किया हो और यदि उसने 19 जुलाई 1948 को या उसके बाद भारत में प्रवासन किया हो तो वह भारत के नागरिक के रूप में पंजीकृत हो, लेकिन ऐसे व्यक्ति को पंजीकृत होने के लिए छः माह तक भारत में निवास आवश्यक है, तब जाके फ्रेंड भारत के नागरिक वो बने थे और बन सकता है। याद रखिए इसको, अगर आप सही से पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा। तो तीसरा देखिए, तीसरा क्या है तो तीसरा याद रखिए आप कि एक व्यक्ति जो 1 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद भारत से पाकिस्तान स्थानांतरित हो गया हो, एक व्यक्ति जो 1 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद भारत से पाकिस्तान स्थानांतरित हो गया हो, लेकिन बाद में फिर भारत में पुनर्वास के लिए लौट आए हो, तो वो भारत का नागरिक बन सकता है। लेकिन दोस्तों उससे पंजीकरण प्रार्थना पत्र के बाद छः माह तक भारत में क्या होना पड़ेगा, उसको रहना पड़ेगा। आप याद रखिए, वो व्यक्ति रह सकता है, लेकिन उसे पंजीकरण प्रार्थना पत्र के बाद छः माह तक रहना होगा, तब जाके वो भारत का नागरिक बन सकता है। I hope दोस्तों आप लोग अच्छा से समझते होंगे। चार नंबर देखिए दोस्तों, सही से जो है इसको पढ़ने का कोशिश कीजिएगा या मेरे बातों पे ध्यान दीजिए। एक व्यक्ति जिसके माता पिता या दादा दादी अविभाजित भारत में पैदा हुए हो, लेकिन वह भारत के बाहर रह रहा हो। मान के चलिए कोई ऐसी व्यक्ति होता है जिसका माता पिता या दादा दादी अविभाजित भारत में पैदा हुए हो, लेकिन वो भारत के बाहर रह रहा हो, मतलब दोस्तों की कोई अलग कंट्री में जो है सो वो क्या कर रहा है, तो रह रहा है, फिर भी वो भारत का नागरिक बन सकता है। ये नहीं है कि वो भारत का नागरिक नहीं बन सकता है, फिर भी वह भारत का नागरिक बन सकता है यदि उसने भारत के नागरिक के रूप में पंजीकृत कूटनीतिक तरीके या पार्षदीय प्रतिनिधि के रूप में आवेदन किया हो। याद रखिए कि भारत के नागरिक के रूप में पंजीकरण पंजीकरण कूटनीतिक तरीके से या पार्षदीय प्रतिनिधि के रूप में आवेदन किया हो। यह व्यवस्था भारत के बाहर रहने वाले भारतीयों के लिए बनाई गई है ताकि वे भारत की नागरिकता ग्रहण कर सके। दोस्तों I hope दोस्तों आप लोग को बहुत अच्छा से समझ में आ गया होगा दोस्तों कि संविधान 26 जनवरी 1950 संविधान के अनुसार चार श्रेणियों के लोग जो है सो भारत के नागरिक बने थे और कौन-कौन जो है सो बने थे और कौन-कौन जो है सो बन सकता है। दोस्तों आप लोग को अच्छा से जो है सो मालूम हो गया होगा।
I hope दोस्तों ये छोटा सा वीडियो लेक्चर आप लोगों को बहुत अच्छा लगा होगा दोस्तों और आप सही से समझ गए होंगे दोस्तों। तो जाने से पहले दोस्तों मैं आप लोग से रिक्वेस्ट करूंगा दोस्तों कि इस चैनल का फैमिली अवश्य बन जाएगा दोस्तों, और फैमिली बनने के लिए दोस्तों आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा दोस्तों, जो बिल्कुल फ्री है दोस्तों। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, लेकिन मैं आप लोग से रिक्वेस्ट करूंगा दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा दोस्तों। तो फिर मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।